नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel cricket line Guru में। दोस्तों, Australia की टीम इस वक्त Scotland के दौरे पर है, जहां पर तीन मैचों की टी ट्वेंटी I series खेली जा रही है और इस सीरीज का पहला मुकाबला चार सितंबर को खेला गया शाम साढ़े छह बजे। वेल, आपको बता दें कि Scotland वर्सेस Australia के बीच जो first T twenty I match हुआ था उसे Australia की टीम ने सेकंड बैटिंग करते हुए सात विकेट से अपने नाम कर लिया है और अब दूसरा मुकाबला खेला जाएगा छह सितंबर यानी कि फ्राइडे के दिन शाम साढ़े छह बजे। अगर अगला मुकाबला भी Australia की टीम यहाँ पर जीत लेती है तो इस सीरीज में Australia की टीम दो शून्य से बढ़त बना लेगी। तो इस लिहाज से दोस्तों दोनों ही टीम के लिए ये मुकाबला बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो चलिए आज के इस मैच प्रीव्यू में आपको बताते हैं कि आखिर Scotland की टीम इस मुकाबले में जीत दर्ज करने में कामयाब रहेगी या फिर Australia की team second T twenty I match को जीतकर दो शून्य से इस सीरीज में अपनी बढ़त बनाएगी। तो देखिए ये मुकाबला खेला जाएगा ग्रेग क्रिकेट क्लब में। यहाँ की pitch report के साथ आज के इस मैच प्रीव्यू की शुरुआत करते हैं। तो टोटल मैचेस यहाँ पर खेले गए हैं सोलह, जिसमें से ग्यारह मुकाबले जीते हैं पहले बल्लेबाजी करने वाली टीम ने और पांच मुकाबलों में सेकंड बैटिंग करने वाली टीम ने जीत दर्ज की है। फर्स्ट बैटिंग का एवरेज स्कोर रहा है एक सौ पचहत्तर का, हाईएस्ट स्कोर बनाया है न्यूजीलैंड की टीम ने दो सौ चौवन का, तो वहीं लोएस्ट स्कोर यहाँ पर Scotland की टीम ने दर्ज किया है बयासी का। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो स्कोर बिलो एक सौ पचास बना है four times, score between one fifty and one sixty nine बना है five times, score between one seventy and one eighty nine बना है वन टाइम, तो वहीं स्कोर अबव एक सौ नब्बे बना है सिक्स टाइम्स। अब देखिए इस सीजन यहाँ पर तीन मैचों की टी ट्वेंटी I series खेली जा रही है दोनों टीम्स के बीच में, जिसका पहला मुकाबला खेला गया था। अब इस पहले मुकाबले में दोस्तों बॉलर्स की परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो देखिए बारह विकेट पहले मैच में चटकाए गए थे, जिसमें से पेसर्स ने लिए हैं आठ विकेट, तो वहीं स्पिनर्स के खाते में चार विकेट जुड़ते हुए नजर आए हैं। यानी कि यहां पर आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि पेसर्स यानी कि फास्ट बॉलर्स के लिए ये पिच ज्यादा फायदेमंद होती नजर आ रही है। हेड टू हेड कंपैरिजन की बात करें तो Scotland और Australia की टीम का मात्र दो ही बार आमना सामना हुआ है और दोनों बार Australia की टीम का पलड़ा भारी रहा है। दोनों ही मैचेस में Australia की टीम ने जीत दर्ज की है। अब Scotland की टीम अगर इस सीरीज को जीतना चाहती है तो उनके पास ये मौका होने वाला है कि वो second T twenty I match में जीत दर्ज करें, साथ ही तीसरा टी ट्वेंटी I match भी उनको जीतना होगा अगर वो ये सीरीज जीतना चाहते हैं तो। अब ऐसे में कौन से वो ग्यारह खिलाड़ी होंगे जो कि playing 11 में शामिल हो सकते हैं Scotland की टीम के, चलिए उनके नाम आपको बताते हैं। तो देखिए यहाँ पर George Munsey, Ollie Hales, Brendon McCullum, Richie Berrington, Matthew Cross, Michael Leask, Mark Watt, Jack Jarvis, Charlie Castle, Jasper Davidson और ब्रेड व्हील। तो ये वो ग्यारह खिलाड़ी होंगे दोस्तों जो कि Scotland की playing 11 में हमें एक बार फिर से नजर आ सकते हैं। बात करें यहाँ पर Scotland के की Players के बारे में तो देखिए पहला नाम हमने शामिल किया है जॉर्ज मुंसे का, जिन्होंने फर्स्ट मैच में अट्ठाईस रन की पारी खेली थी एक सौ पचहत्तर के स्ट्राइक रेट से। रिची बैरिंगटन ने Australia के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी I match में तेईस रन बनाए थे एक सौ पंद्रह के स्ट्राइक रेट से। तो वहीं मैथ्यू क्रॉस हैं जिन्होंने सत्ताईस रन बनाए थे मात्र Australia के खिलाफ एक सौ अट्ठाईस दशमलव पांच सात के स्ट्राइक रेट से। तो ये वो तीन बल्लेबाज हैं जो कि इस मैच में अच्छी बल्लेबाजी करते हुए अच्छे रन स्कोर कर सकते हैं।
हालांकि पहले मैच में उस तरीके की बल्लेबाजी हमें देखने को नहीं मिली, लेकिन इस मैच में उनसे उम्मीद रहने वाली है। बात करें गेंदबाजों की तो देखिए मार्क what है जिन्होंने दो विकेट चटकाए थे फर्स्ट मैच में सिक्स पॉइंट फाइव जीरो के इकोनॉमी रेट से। तो वहीं आखिरी नाम है ब्रेंडन मैकुलन का, जिन्होंने एक विकेट अपने खाते में जोड़ा था, वो भी ट्वेल्व पॉइंट फाइव जीरो के इकोनॉमी रेट से। यानी कि यहाँ पर आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि बल्लेबाजी तो थोड़ी सी कमजोर है ही, साथ ही यहाँ पर गेंदबाजी काफी खराब देखने को मिली है। तो दोस्तों ये तो बात हो गई Scotland की टीम के बारे में। चलिए अब आपको बताते हैं Australia की playing 11 के बारे में। तो देखिए यहाँ पर शामिल रह सकते हैं Travis Head, Jake Fraser McGurk, Mitchell Marsh, Josh Inglis, Marcus Stoinis, Sean Abbott, Xavier Bartlett, Adam Zampa और राइली मेरेडिथ। तो Australia के playing 11 में ये ग्यारह खिलाड़ी हमें एक बार फिर से नजर आ सकते हैं। यानी कि यहाँ पर मिचेल मार्श जो हैं, जो कि टीम की कप्तानी संभाले हुए हैं, वो अपनी playing 11 में कोई बदलाव नहीं करना चाहेंगे। अब यहाँ पर Australia के अगर की Players की बात की जाए तो देखिए पहले ही मैच में Australia की टीम ने काफी अच्छा प्रदर्शन किया था। ट्रेविस हेड का I P L वाला रूप एक बार फिर से हमें देखने को मिला था। देखिए Scotland के खिलाफ पहले ही टी ट्वेंटी I match में ट्रेविस हेड ने तीन सौ बीस के स्ट्राइक रेट से अस्सी रन की शानदार पारी खेली थी। मिचेल मार्श की अगर बात करें तो फर्स्ट मैच में उन्होंने उनतालीस रन बनाए थे तीन सौ पच्चीस के स्ट्राइक रेट से। जॉश इंग्लिस ने सत्ताईस रन की पारी खेली थी दो सौ सात पॉइंट छह नौ के स्ट्राइक रेट से। बात करें गेंदबाजों की तो शॉन एबॉट हैं जिन्होंने तीन विकेट अपने खाते में जोड़े थे नौ पॉइंट आठ जीरो के इकोनॉमी रेट से। जेवियर बार्टलेट ने दो विकेट चटकाए थे Scotland के खिलाफ पहले टी ट्वेंटी I match में और उनका इकोनॉमी रेट था पाँच पॉइंट आठ जीरो का। एडम ज़म्पा ने भी दो विकेट अपने खाते में जोड़े थे आठ पॉइंट दो जीरो के इकोनॉमी रेट से। तो वहीं आखिरी नाम है कैमरून ग्रीन का, जो कि एक अच्छे ऑलराउंडर साबित हो सकते हैं second T twenty I match में अपनी टीम के लिए। देखिए पहले टी ट्वेंटी I match में उन्होंने एक विकेट अपने खाते में जोड़ा था छह के इकोनॉमी रेट से। तो ये हो गई दोस्तों Australia के की Players की बात। अब फाइनली देखिए बात करते हैं कंक्लूजन के बारे में। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि Australia और Scotland के बीच में दो बार आमना सामना हुआ है टी ट्वेंटी I में, और दोनों ही मुकाबलों को Australia की टीम ने अपने नाम किया है। अब जिस तरीके से पहले टी ट्वेंटी I match में Australia की टीम ने प्रदर्शन दिखाया है और जीत हासिल की है, उस लिहाज से second T twenty I match को भी Australia की टीम जीतने में कामयाब होती हुई नजर आ सकती है, क्योंकि बैटिंग और बॉलिंग दोनों ही Australia की टीम की काफी मजबूत नजर आ रही है और इस मुकाबले में जीत का परचम Australia की टीम लहराती हुई नजर आएगी। वेल आपके हिसाब से क्या यहाँ पर Scotland की टीम जीत दर्ज करने में कामयाब होगी या फिर नहीं? नीचे कमेंट सेक्शन में आप भी अपनी राय हमारे साथ जरूर शेयर करिएगा। इसी के साथ इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगली वीडियो में आपसे होगी फिर मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए cricket line Guru. So stay tuned and keep watching.